हमारी चैनल Gyan vishesh को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए।
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूं फिर एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। दोस्तों, आज की हमारी एक विशेष जड़ी बूटी है सदाबहार। सदाबहार का पौधा एक ऐसा पौधा है जो हमें गंभीर और असाध्य बीमारी से छुटकारा दिलाता है और जीवन भर स्वस्थ रखता है। दोस्तों, सदाबहार का पौधा एक ऐसा पौधा है जिसे खून की कमी, कमजोरी, Blood pressure, शुगर और Cancer जैसी भयानक बीमारी में उपयोग में लिया जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आज हम सदाबहार के पौधे के फायदे के बारे में बात करेंगे जो हमारे आसपास में ही पाया जाता है, लेकिन जानकारी के अभाव के कारण हम इसके फायदे नहीं ले सकते। आजकल ये पौधा बहुत सहजता से मिल जाता है। यह पौधा देखने में तो बहुत सामान्य और साधारण लगता है, लेकिन ये बड़ी बड़ी बीमारियां जैसे कि एनीमिया, Cancer, शरीर की कमजोरी और ब्लड शुगर को ठीक करता है। ज़्यादातर इस पौधे को सदाबहार के नाम से ही जाना जाता है, क्योंकि इस पौधे पर 12 मास फूल खिलते हैं। देश के अलग अलग हिस्सों में इसे सदा सुहागन, नयनतारा, बारहमासी, सदाफूली और सदाबहार जैसे नामों से भी जाना जाता है। दोस्तों, ज़्यादातर लोग इसकी जानकारी न होने के कारण इसे खपतवार समझकर उखाड़ कर फेंक देते हैं। इस बहुमूल्य जड़ी बूटी का आप अपने रोगों को दूर करने के लिए उपयोग में ले सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि सदाबहार हमारी सेहत के लिए किस प्रकार से उपयोग में लिया जा सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम Diabetes में इसके प्रयोग के बारे में जानते हैं। इस सदाबहार के पूरे पौधे में लगभग 150 प्रकार के एल्कलॉइड पाए जाते हैं, जिसका हाइपोग्लाइसेमिक इफेक्ट होता है। ये इफेक्ट खून में शुगर के लेवल को कम करने में बेहद लाभकारी होता है। ये एल्कलॉइड पैंक्रियास की बीटा सेल्स को शक्ति प्रदान करता है, जिससे पेंचेराइस सही मात्रा से इंसुलिन निकालने लगता है। इंसुलिन ही वो हार्मोन है जो ब्लड में शुगर की मात्रा को संतुलित करके रखता है, इसलिए दोनों प्रकार के शुगर के रोगियों के लिए अत्यंत ही फायदेमंद है। Diabetes में इस पौधे के फूल, पत्ती और टहनी सभी का उपयोग कर सकते हैं। इसका रस निकालकर पी सकते हैं या इसकी चटनी बनाकर खा सकते हैं। आप चाहे तो रात को 5 पत्ते एक गिलास पानी में भिगोकर रखें। सुबह खाली पेट शौच के बाद इस पानी को पी जाए और इसकी चटनी भी खाली पेट ही लेनी चाहिए। इसको करने के 10 दिन बाद अपनी शुगर की जांच करवाएं।
निश्चित ही आपको फायदा होगा। अब जानते हैं कि हाई Blood pressure में ये किस प्रकार से फायदेमंद होता है। सदाबहार की जड़ में एंजमालेसिन एंड सर्पेंटाइन्स नामक एल्कोलॉइड पाए जाते हैं जो एंटी हाइपरटेंसिव होते हैं। यह Blood pressure के लिए अत्यंत ही लाभकारी है। इसकी जड़ को साफ करके सुबह चबा चबा कर खा लीजिए या फिर दातुन की तरह चबा चबा कर इसका रस पीते रहे। इसके साथ में आप सर्पगंधा की जड़ को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों को मिलाकर लेने से इसका रिजल्ट और भी अच्छा होता है। सर्पगंधा आप किसी पंसारी से ले लीजिए। अगर सर्पगंधा न मिले तो भी आप सदाबहार की जड़ का उपयोग कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं Cancer जैसी भयानक और जानलेवा बीमारी में इसके फायदे के बारे में। सदाबहार की पत्तियों में दो एल्कालॉइड पाए जाते हैं, विंक्रिस्टाइन और विनाब्लास्टाइन। एलोपैथी में इन दोनों नामों से इंजेक्शन भी आते हैं जो मुख्यतः Cancer के रोगियों को दिए जाते हैं। ये Cancer की कीमोथेरेपी के साथ दिया जाता है। Cancer के रोगियों को इसकी पत्तियों की चटनी बनाकर नियमित रूप से दीजिए। अगर रोगी ऐसी हालत में हो जिसमें वो कुछ खा न सके तो इसका रस बनाकर दीजिए। ध्यान रहे, इस रस को सुबह खाली पेट ही रोगी को देना है और सोच के बाद। ध्यान रहे, जब भी आप इस पौधे का इस्तेमाल करें तब गुलाबी रंग या सफ़ेद रंग के फूलों वाले सदाबहार के पौधे का ही इस्तेमाल करें। इन दोनों में से सफ़ेद फूल वाला पौधा ज़्यादा गुणकारी होता है, लेकिन दोनों का ही आप प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी सदाबहार के नुस्खे जो आप अपने घर पर कर सकते हैं और रोगों से मुक्त होकर स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।